Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? I hope आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। डिस्कशन जो होगा सेकेंड मई का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आइए आज का डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक डे से शुरुआत करेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डे है इंटरनेशनल लेबर डे, जिसको मई डे के नाम से भी जानते हैं। ये ऑब्जर्व किया जाता है ग्लोबली फर्स्ट मई को हर साल। इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि इसको स्टार्ट किया गया सबसे पहले कौन सी कंट्री में, तो 1886 में फर्स्ट मई को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के जो लोग थे उनके द्वारा यहाँ पे फर्स्ट मई को डिमांड की गई कि हम लोग यहाँ पे फिक्स करेंगे वर्किंग डोनेशन मैक्सिमम कितना होना चाहिए पर डे, एट आवर्स होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो उससे रिलेटेड यहाँ पे लेबर डे सेलिब्रेट किया गया कहाँ पे, 1886 में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में। उसके बाद अपनी कंट्री की हम लोग बात करें तो फर्स्ट लेबर डे, जिसको हम मई डे के नाम से भी जानते हैं, कौन सी स्टेट में इसको सेलिब्रेट किया गया फर्स्ट टाइम, वो था मद्रास में 1923 में। ठीक है, तो लेबर किसान पार्टी हिंदुस्तान के द्वारा ये जो था स्टार्ट किया गया। बेसिकली यहाँ पे जो इंटरनेशनल वर्कर्स डे के नाम से भी इसको जानते हैं, इस डे के साथ साथ जो है अवेयरनेस फैलाने की कोशिश की जाती है अबाउट दी लेबर राइट्स, क्योंकि लेबर राइट्स का जो हनन है वो काफ़ी ह्यूज तौर पे होता है अगर ग्राउंड लेवल पे हम लोग देखें तो। और उनकी जो अचीवमेंट्स हैं, क्योंकि कोविड के ड्यूरेशन में बहुत ज़्यादा बहुत सारे वॉलंटियर्स निकल के आए, उनके द्वारा बहुत बहुत सारी हेल्प की गई लोगों की। ठीक है, तो इनको रिकॉग्नाइज़ किया जाना चाहिए, अचीवमेंट्स जो हैं इनकी, इनके जो सेक्रीफाइसेस हैं, क्लियर, यानी कि पैंडमिक के ड्यूरेशन में भी बहुत सारे जो लेबर्स थे उनकी जान भी गई। आपने देखा होगा कि माइग्रेंट लेबर्स थे, एक, एक जगह से दूसरी जगह गए, क्लियर, तो बीच रास्ते में ही कई जो लेबरर्स थे, माइग्रेंट लेबरर्स थे, उनकी जान भी गई। तो उनको पे इस डे के तहत क्या है कि हम लोग उनको ट्रिब्यूट पे कर रहे हैं, उनके सेक्रीफाइसेस जो रहे, ठीक है, उनका जो सेक्रीफाइस है वो व्यर्थ नहीं जाना चाहिए। और अचीविंग जो है स्पेशली इकोनॉमिक में लेबर्स जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं अपनी, अगर इंडिया की इकोनॉमी की हम, हम लोग बात करें तो। Social right all over the world, I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके अलावा यहाँ पे देखिए थीम जो है मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं की है, बट मैं आपको यहाँ पे बोल के बता देती हूँ कि maintaining safety and security at the work place, ये इस साल की थीम है। आप लोग प्लीज़ इसको नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। तो याद रखिएगा कि सबसे पहले कौन सी कंट्री में लेबर्स के राइट के बारे में बात की गई थी, वो थी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका 1886 में। उसके बाद अपनी कंट्री की बात करें तो मद्रास जो एरिया जिसको आज के टाइम में हम लोग चेन्नई और तमिलनाडु के नाम से जानते हैं, तो वहाँ पे 1923 में लेबर किसान पार्टी जो थी हिंदुस्तान, उनके द्वारा यहाँ पे ये सेलिब्रेट किया गया। I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट डे की ओर। डे है वर्ल्ड लाफ्टर डे, यानी कि लाफ्टर यानी कि खुशी, हंसना। तो आसपास जो है खुशी फैलाएं, ऐसे मतलब बिल्कुल भी दुख वाले मूड में ना रहे, क्योंकि आसपास जो है वो पॉजिटिव पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी अगर आप खुश होंगे तो। तो वर्ल्ड लाफ्टर डे जो है ये हर साल हम लोग मई के फर्स्ट संडे को सेलिब्रेट करते हैं और इस इस साल जो ये डे आया है वो फर्स्ट मई को आया है। तो वर्ल्ड लाफ्टर डे जो है ये फर्स्ट सेलिब्रेट हमारी कंट्री में मुंबई में किया गया 1998 में बाय दी डॉक्टर मदन कटारिया जो फाउंडर हैं किसके लाफ्टर योगा मूवमेंट के। योगा में आप देखते हैं कि मतलब एक ज़ोर ज़ोर से हंसा जाता है, ठीक है? तो ये भी एक योगा का ही पार्ट है ताकि आपका जो, आपकी जो बॉडी है वो मतलब पॉजिटिविटी से भरी रहे। तो वर्ल्ड लाफ्टर डे जो है हम लोग मई के हर फर्स्ट जो संडे आता है तब हम सेलिब्रेट करते हैं। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की ओर। BrahMos supersonic cruise missile, BrahMos missile का तो आपको पता ही है। तो अभी रिसेंटली क्या किया गया है, एंटी शिप वर्जन इसका लाया गया है ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का, और इसका सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है किसके द्वारा, इंडियन नेवी के द्वारा and Andaman and Nicobar command के द्वारा। अब अंडमान निकोबार कमांड की हम लोग बात करें, ये एक ऐसी कमांड है जो ट्राई सर्विसेज कमांड है, यानी कि इनमें तीनों सर्विसेज आ जाती हैं, Indian army, Indian air force and Indian navy. तो ब्रह्मोस जो है ये ज्वाइंट वेंचर है बिटवीन किसके बिटवीन है, डीआरडीओ और एमपोम एनपोम के बिटवीन। एनपोम क्या है, ये रशिया की, जैसे हमारी कंट्री की डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है वैसे ही रशिया की आप देख सकते हैं एनपोम है। ओके, अगर हम बात करें ब्रह्मोस का जो नाम है दो रिवर्स के ऊपर रखा गया है, हमारी कंट्री की ब्रह्मपुत्रा रिवर और रशिया की मोस्कोवा मोस्कोवा रिवर। तो ये दोनों रिवर्स का नाम आप लोगों ने ज़रूर याद रखना है। टू स्टेजेस जो रहे इसके, first stage and liquid ramjet जो रहा वो सेकंड स्टेज में रहा। सॉलिड प्रोपे प्रोपेलेंट इंजन जो है फर्स्ट स्टेज में सेटअप किया गया और लिक्विड रैमजेट जो है वो सेकंड मिसाइल यानी कि सेकंड सिस्टम इसको सेटअप किया गया। तो ये टू स्टेजेस हैं किसकी मिसाइल की। अगर मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल इसको बोला जाता है और इसको लॉन्च किया जा सकता है लैंड के ऊपर भी, एयर में भी और सी में भी, और ये मल्टी कैपेबिलिटी मिसाइल है। उसके अलावा हम देखें कि ऑपरेट्स के बारे में, ऑपरेट्स इसको किया जाता है फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल के through, that is it it is not required further guidance after launch, यानी कि एक बार इसको लॉन्च कर दिया तो दोबारा इसको गाइडलाइंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ब्रह्मोस जो है ये one of the fastest cruise missiles है करंटली अगर ऑपरेशनली में जो डिप्लॉय कर रखी है, और इसकी जो स्पीड है वो मैक 2.8 है, यानी कि नियरली ये साउंड की स्पीड से तीन गुना ज़्यादा है। अर्लियर अगर देखें तो इंडियन एयरफोर्स के द्वारा सक्सेसफुली टेस्ट किया गया था फायर ब्रह्मोस मिसाइल का, किसमें इसको सेटअप किया गया था वो था सुखोई फाइटर जेट में।
तो वहाँ से इसको यूज़ किया गया था। रिसेंटली ही इंडियन नेवी के द्वारा भी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया है इसका जो एडवांस वर्जन है ब्रह्मोस मिसाइल का। उसके अलावा यहाँ पे इंडियाज़ की जो एंट्री हुई एम टी सी आर यानी कि missile technology control regime club के अंडर, वो हुई 2016 में। रेंज इसकी इसी के तहत ब्रह्मोस मिसाइल की रेंज को एक्सटेंड करने की यहाँ पे बात की गई कि 450 से हम लोगों ने 600 किलोमीटर इसकी जो रेंज है वो बढ़ानी है। ब्रह्मोस मिसाइल की जो इनिशियल डेवलप्ड है यानी कि जो इनिशियल रेंज कितनी थी इसकी 290 किलोमीटर थी। अगर हम बात करें कि रशिया, हमने तो ब्रह्मोस कहाँ से लिए, ये रशिया से खरीदा है, तो कौन-कौन से ऐसे डिफेंस इक्विपमेंट है जो हम लोगों ने रशिया से खरीदे हैं, जैसे कि सबमरीन्स हो गई, six air independent propulsion A I P powered conventional submarine under किसके है, P seventy five I project के अंडर है। तो ये इंडियन नेवी का प्रोजेक्ट है, तो इसमें सबमरीन्स को यहाँ पे डेवलप करने की बात की गई है। तो यहाँ पे फ्री फ्रिगेट्स एंड गाइडेड जो मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स है, four navies ten guided missile destroyers है जो रशियन कैशीन क्लास के हैं, एंड सिक्स उसमें से it's seventeen frigate Russian Talwar class से है। एयरक्राफ्ट कैरियर की हम लोग बात करें तो ओनली एयरक्राफ्ट कैरियर है जो सर्विस में है अभी इंडिया में, वो है I N S Vikramaditya जो Soviet made Kiev class vessel है और ये सर्विस में आया फॉर इंडियन नेवी 2013 में। फाइटर एयरक्राफ्ट के अगर हम बात करें तो रशिया जो है also been one of main exporter of fighter aircraft to India including hundred of Sukhoi and MiG jets हैं। टैंक्स की हम लोग बात करें जो इंडियन आर्मी में यूज़ किए जाते हैं तो मेन बैटल टैंक फोर्स जो है compose predominantly of Russian T seventy two M one sixty six percent and T ninety S thirty percent यहाँ पे आपको टैंक्स जो है वो देखने को मिलते हैं जो हमने रशिया से खरीदे। उसके अलावा यहाँ पे बात करें missile defence system S four hundred anti missile system जो है, तो ये ये बहुत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि एस फोर हंड्रेड सिस्टम जो है जब हम लोगों ने रशिया से खरीदा तो यूएसए ने हम लोगों के ऊपर सैंक्शंस लगाने शुरू कर दिए। उसके अलावा टर्की के द्वारा भी एस फोर हंड्रेड सिस्टम खरीदा गया है। एस फोर हंड्रेड सिस्टम क्या है कि हवा ही हवा में मिसाइल को डिस्ट्रॉय करने का काम करता है। अगर कोई एनिमी कंट्री हमारी कंट्री के ऊपर कोई मिसा-, मिसाइल लॉन्च करती है तो हम ये मिसाइल सिस्टम क्या करता है, एस फोर हंड्रेड सिस्टम ये हवा ही हवा में क्या कर देता है, मिसाइल को डिस्ट्रॉय कर देता है। उसके अलावा हम लोग बात कर, करें तो यूपीएससी प्रीलिम्स में भी पूछा गया THAAD system. THAAD system से सिमिलरली एस फोर हंड्रेड सिस्टम जैसा ही है और ये यूएसए का है। उसके अलावा इसराइल की हम लोग बात करें same as it is missile system है, तो ये अगर इसराइल की मैं हम इसराइल की हम लोग बात करें तो इसराइल का जो सिस्टम है वो है आयरन डोम। तो ये मैचअप्स के लिए भी आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो थार्ड के बारे में तो पहले ही यूपीएससी के द्वारा पूछा गया है, तो इस पर आप लोगों ने फोकस करके चलना है। I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी।
बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है म्यूजियम ग्रांट स्कीम के बारे में। म्यूजियम का आपको पता ही है कि बहुत सारी जो हिस्ट्री से रिलेटिंग पेंटिंग्स हो गया, क्लियर, हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे जैसे स्कल्पचर्स हो गए, तो एक म्यूजियम में सेटअप किए जाते हैं जहाँ पे लोग विजिट करते हैं, उसको देखते हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो ये म्यूजियम ग्रांट स्कीम जो है गवर्नमेंट के द्वारा अभी इसके लिए जो पैसा अलॉट किया गया है 3.75 crore under the upgradation of museum scheme. और ये पार्ट किसका है? म्यूजियम ग्रांट स्कीम का है। फॉर 5 करोड़ प्रोजेक्ट, यानी कि इस प्रोजेक्ट के लिए 5 करोड़ लगेंगे, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश में जो इलुरु टाउन है वहाँ पे इस प्रोजेक्ट को सेटअप किया जाएगा। तो अभी के लिए जो ग्रांट दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा वो दी गई है 3.75 करोड़ दी गई है। इस स्कीम को जो लॉन्च किया गया था वो 2013 में लॉन्च किया गया था by the ministry of culture के द्वारा। आज के टाइम में कल्चर मिनिस्टर कौन है ये आप लोग बताइएगा, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए मेरे को। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है ये प्रोवाइड करवाती है फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम, यानी कि इस स्कीम में जो पैसा दिया जाता है, जो सहायता प्रोवाइड करवाई जाती है वो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा करवाई जाती है। तो म्यूजियम ग्रांट स्कीम जो है आप, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी मिनिस्ट्री जो है इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करती है या ग्रांट देती है, वो है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है। तो असिस्टेंट जो दिया जाता है इस स्कीम के तहत स्टेट गवर्नमेंट को, सोसाइटीज़ को, ऑटोनॉमियस बॉडीज़ को, लोकल बॉडीज़ एंड ट्रस्ट जो है रजिस्टर किए गए हैं अंडर द सोसाइटी एक्ट 1860 के तहत, और ये सेटअप किए जाएँगे इसी स्कीम के तहत न्यू म्यूजियम। तो एम क्या है कि स्ट्रेंथ करना, मॉडर्नाइज करना जो एग्जिस्टिंग म्यूजियम है, ठीक है, regional state and district level पे। स्कीम जो है इसका एम बेसिकली क्या है कि डेवलप करना है हम लोगों ने at least, uh, one, uh, central and state government museum located in the state capital each other. Next यहाँ पे बात की जा रही है कि पेट्रोल एंड डीजल के प्राइस का जो इशू चल रहा है हमारी कंट्री में वो काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हैं कि इसका जो, अ, प्राइस है वो ह-, अ, काफ़ी ज़्यादा, अ, पीक पे चला गया, क्योंकि यूक्रेन और रशिया की वॉर के तहत, क्योंकि हम रशिया से जो है, अ, रशिया जो रशिया की हम लोग बात करें तो ये ऑयल का बिगेस्ट एक्सपोर्टर है अगर वर्ल्ड में। तो इसके तहत क्या रहा कि पेट्रोल और डीजल के प्राइस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए। यहाँ पे आप देखिए कि बेसिक बेस जो प्राइस है पेट्रोल का तो 56.32 है, डीजल का 57.94 है। फ्राइट एक्सेट्रा जो है एक्साइज ड्यूटी वगैरह डाल के, डीलर कमीशन डाल के, वैट यानी कि जो वैल्यू एडेड टैक्स होता है जो स्टेट के द्वारा लगाया जाता है, ये सब मिला के रिटेल प्राइस जो बनता है पे-, पेट्रोल का वो है 105.41 एंड डीजल की बात करें तो 96.67। यहाँ पे जो central excise and VAT sale tax on petroleum products की बात करें तो 2020 में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा।
ठीक है। अगर यहाँ पे सेल्स टैक्स एंड वैट जो कलेक्ट किया जाता है स्टेट्स के द्वारा वो घटा, क्लियर। तो उसके अलावा बात करें एक्साइज जो ड्यूटी है जो सेंटर के द्वारा कलेक्ट की जाती है, ये चीज़ बढ़ी थी। अभी यहाँ पे न्यूज़ में क्यों है ये हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि सेंटर के द्वारा भी स्टेट्स के स्टेट्स को क्या रिक्वेस्ट की गई है, यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के द्वारा अर्ज किया गया है सेवरल जो अपोजिशन रूल्ड स्टेट है, यानी कि यहाँ पे बीजेपी की गवर्नमेंट नहीं है जिन जिन स्टेट्स में, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ क्या किया गया है, रिक्वेस्ट की गई है कि जो टैक्सीज है पेट्रोल एंड डीजल के ऊपर जो स्टेट के द्वारा लगाए जाते हैं उसको प्लीज़ रिड्यूस किया जा सके, क्योंकि इकोनॉमिक बर्डन जो है सिटीजन्स के ऊपर वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है इसके चलते, क्लियर। तो ग्लोबल क्राइसिस के कारण यहाँ पे कोऑपरेटिव फेडरलिज्म जो है, ठीक है, उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देखने को मिल रही है। अगर महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला, झारखंड की बात करें तो उन्होंने कोई भी वैल्यू एडेड टैक्स जो है वो रिड्यूस नहीं किया है पेट्रोल एंड डीजल के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं रूलिंग जो पार्टी है वो बीजेपी नहीं है, अलग-अलग आप देख सकते हैं, जैसे ममता बनर्जी की हो गया, महाराष्ट्र में जो उद्धव ठाकरे जी हैं उनकी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे वैट जो है, वैट आखिर होता क्या है, वैल्यू एडेड टैक्स, ये एक कंजप्शन टैक्स है जो स्टेट के द्वारा लगाया जाता है सप्लाई चेन के ऊपर, क्लियर। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके अलावा हम देखते हैं कि कंपोनेंट्स क्या हैं कि रिटेल प्राइसेस जो है फ्यूल का, ठीक है, तो कंपोनेंट्स हम लोग देख लेते हैं। Retail prices of petrol and diesel made up of three components and base price जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी है, स्टेट टैक्स यानी कि वैट है, सेंटर एंड स्टेट टैक्सेस जो है ये मेजर चंक है प्राइस किसका, पेट्रोल का एंड डीजल का, यानी कि पेट्रोल और डीजल के जो इनिशियल प्राइस हैं वो आपको कम देखने को मिलेंगे, वो बढ़ते हैं जो डीलर के पैसे वहाँ पे काउंट होते हैं, फिर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगती है, फिर वैट लगता है, फिर उसके प्राइसेस जो हैं, जो रिटेल प्राइस जो बनता है, मेन जो प्राइस बनता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ता आपको दिखेगा। तो एक्साइज ड्यूटी जो है कांस्टेंट रही all over the India. State tax जो है यहाँ पे sales tax and value added tax ये वेरी डिपेंड करता है रेट ऑफ जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लगाया जाता है। ये आप देख सकते हैं कि कई एरिया में क्या रहता है, जैसे जे एंड के हम लोग चले जाएँ वहाँ पे पंजाब के कंपैरिजन में पेट्रोल वगैरह सस्ता होता है, ठीक है, तो क्योंकि वहाँ पे स्टेट के द्वारा वैल्यू एडेड टैक्स जो है वो कम लगाया जाता है। यहाँ पे हम लोग देखें कि नवंबर 2021 में सेंटर के द्वारा रिड्यूस की गई थी excise duties both petrol and diesel के ऊपर, क्लियर। और एक्साइज ड्यूटी जो है ये रिड्यूस की गई rupees five per litre on petrol and ten per litre on diesel के ऊपर। फ्यूल प्राइसेस रिमेन कांस्टेंट रहे after centre's excise duty reduction. उसके अलावा जो रिसेंट सर्च देखने को मिला ग्लोबल क्रूड ऑयल प्राइसेस का, क्योंकि रशिया और यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है, उसकी वजह से भी पेट्रोल और डीजल के प्राइस जो है इंडिया में भी आपको हाइक हाइक देखने को मिले। गवर्नमेंट के द्वारा जो अर्न किया जाता है फ्रॉम दी फ्यूल प्राइसेस, जैसे एक्साइज ड्यूटी, ये तो आपको बता ही दिया कि वो सेंटर और स्टेट के द्वारा जो ड्यूटीज़ लगाई जाती हैं। बजट 2020 में यहाँ पे एक्साइज ड्यूटी जो है फ्यूल के ऊपर about 18.4% of the central gross tax revenue देखने को मिला। अगर पेट्रोल एंड अल्कोहल की बात करें तो, तो अकाउंट 25 एंड 35% जो है स्टेट ऑन करती है tax revenue. During April December 2021 tax जो है crude oil and petroleum products के ऊपर वो 3.10 लाख करोड़ था on the central exchequer and including इसमें 2.63 लाख करोड़ एक्साइज ड्यूटी रही एंड 11,661 करोड़ जो सेस लगा। सेक्स, सेस का मतलब क्या होता है? टैक्स के ऊपर टैक्स लगाना किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा क्योंकि इसके बारे में मैंने ऑलरेडी पहले प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस किया है। तो यहाँ पे जो ग्लोबल ऑयल प्राइसेस है, ठीक है, जिसको हम बैरन क्रूड ऑयल बोलते हैं, ठीक है, तो जो हम खरीदते हैं, कहाँ से खरीदते हैं ये भी आप लोग बताइएगा। तो फ्रिक्वेंटली ये न्यूज़ में था, तो ये टर्म जो है किससे रिलेटेड है, यानी किससे मैच करती टर्म आप लोगों ने बतानी है, तो करेक्ट आंसर आप लोगों ने बताना है। तो स्टेटमेंट फर्स्ट है it is a major classification of crude oil. Statement second है it is a source from North Sea. Third statement है it does not contain sulphur. तो कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सी स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन ए है टू ओनली, ऑप्शन बी है one and two only, option C है one and three only, option D है one two and three only. सबसे ज़्यादा हम जो खरीदते हैं हमारी कंट्री में आता है बैरेंट क्रूड ऑयल आता है, ठीक है। तो इसका जो आंसर है इसमें कंटेन यानी it does not contain sulphur, तो इसमें सल्फर बोल रखा है कि इसमें सल्फर की कोई भी प्रेजेंस नहीं है, बट ऐसा नहीं है, ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है। तो ऑप्शन थ्री तो गलत है, ऑप्शन डी भी हम लोग का गया, ऑप्शन सी भी गया। तो क्लासिफिकेशन ऑफ क्रूड ऑयल ये तो आपको बता ही दिया है। तो मेन सोर्स ये नॉर्थ सी है, नॉर्थ सी से निकल के आता है। तो ऐसे आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका सही आंसर है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर है। तो बैरन क्रूड ऑयल जो है one of the major classification है क्रूड ऑयल की, जो किसके अकॉर्डिंग बेसिस है, ये ज्योग्राफिकल लोकेशन सोर्स पे बेसिस है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे जो बात की जा रही है पाम ऑयल एक्सपोर्ट के बारे में, पाम ऑयल सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कौन सी कंट्री में होता है, वो इंडोनेशिया में होता है और सबसे ज़्यादा इंडोनेशिया कंट्री ही एक्सपोर्ट करती है पाम ऑयल को। पाम ऑयल जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर ह्यूमन हेल्थ की बात करें तो। रिसेंटली ही अभी इंडोनेशिया के द्वारा यहाँ पे जो इंडोनेशिया वर्ल्ड बिगेस्ट प्रोड्यूसर है, एक्सपोर्टर एंड कंज्यूमर है पाम ऑयल का, उनके द्वारा अनाउंस किया गया है कि वो बैन करेंगे all exports of commodity and raw material जो रिड्यूस हो रहा है डोमेस्टिक शॉर्टेज के कारण, इसलिए उन्होंने एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे मना कर दिया है क्योंकि जो डोमेस्टिक यहाँ पे कंजप्शन की बात की जा रही है वो कम हो गई है, इसलिए वो एक्सपोर्ट करने के लिए अभी यहाँ पे उनको एक्सपोर्ट नहीं किया जाएगा, इसलिए अनाउंस किया गया है इंडोनेशिया के द्वारा। इंडोनेशिया जो है, इंडोनेशिया की मैं पहले आपको लोकेशन बता दूं अपनी कंट्री के संदर्भ में, ये हमारी कंट्री है, ठीक है।
ये हमारी कंट्री है और यहाँ पे आपको इंडोनेशिया कंट्री जो है वो देखने को मिलेगी। यहाँ पे पैसिफिक ओशियन है, इंडियन ओशियन है, ठीक है। तो ये एरिया जो है ये आप लोग बताइएगा यहाँ पे कौन कौन सी कंट्री है। क्लियर? आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। डिटेल में हम सारी चीज़ें यहाँ पे जानेंगे। इंडिया जो है, इंडिया का जो एनुअल नीड है, यानी कि हमारी कंट्री को जो पाम ऑयल की ज़रूरत होती है वो 8.3 मिलियन टन होती है पाम ऑयल की। हम इंडोनेशिया से क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। क्लियर? एक्सपोर्ट अभी बैन कर दिया गया है तो इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। तो पाम ऑयल एंड उसके यूजेस के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं। पाम ऑयल जो है ये एडिबल वेजिटेबल ऑयल है, यानी कि वेजिटेबल्स जैसे तड़का वगैरह हम लोग लगाते हैं ना, तो वेजिटेबल में ये यूज़ किया जाता है। एंड यहाँ पे रेडिश पल्प इसको बोला जाता है, इसको मैसोक्रैप बोलते हैं। और ये fruit of the fruit of the oil palm ये यूज़ किया जाता है cooking oil, as a cooking oil, everything for cosmetics में भी यूज़ किया जाता है, फूड को प्रोसेस करने के लिए, केक्स के लिए, चॉकलेट स्प्रेड्स, शॉप सॉप जो रहते हैं, साबुन वगैरह रहते हैं, शैम्पू हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्लीनिंग प्रोडक्ट्स में भी इसको यूज़ किया जाता है, टू दी बायोफ्यूल भी इसको एज ए यूज़ करने की यहाँ पे बात की गई। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए कि अदर यूजेस जो है क्रूड पाम ऑयल के, यहाँ पे बायोडीजल हम लोग क्रूड पाम ऑयल जो है, ठीक है, वहाँ से हम बायोडीजल यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं और ये एक ब्रांड बनेगा ग्रीन डीजल का। इंडोनेशिया, मलेशिया ये दोनों मिलके 90% ग्लोबल पाम ऑयल प्रोडक्शन करते हैं। इंडोनेशिया की बात करें तो इसकी जो लार्जेस्ट क्वांटिटी है प्रोड्यूस करने की वो है 45 मिलियन टन 2021 की। इसके अलावा पाम ऑयल जो है ये प्रेफर्ड किया गया है इनएक्सपेंसिव ऑयल पाम प्रोड्यूस होता है more oil per hectare than some other vegetable oil plants like soybean. उसके अलावा यहाँ पे बात करें कि इंपॉर्टेंट पाम ऑयल क्यों है, ग्लोबली सप्लाई चेन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये पाया जाता है पाम ऑयल। आखिर क्यों? क्योंकि पाम ऑयल जो है वर्ल्ड मोस्ट वाइडली यूज़ किया जाता है as a vegetable oil. Global production की बात करें इन दी ईयर 2020 बीइंग ओवर 73 मिलियन टन जो है according to the United States Department of Agriculture के द्वारा ये ऐसी चीज़ें बोली गई। और एस्टिमेट लगाया गया कि 77 जो मिलियन टन है करंट फिस्कल ईयर में देखने को मिला 2022-23 में। क्लियर? ये एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि आने वाले टाइम में 77 मिलियन टन जो है ये करंट ईयर में आपको देखने को मिलेगी इसकी प्रोडक्शन। अकॉर्डिंग टू रिटर्स देखें तो पाम ऑयल जो है 40% of the global supply chain है, फॉर मोस्ट वाइडली यूज़ किया जाता है एडिबल ऑयल, पाम, सोयाबीन और इसके अलावा कैनोला, क्लियर, और सनफ्लावर ऑयल। इंडोनेशिया एक ऐसी कंट्री है जो रिस्पॉन्सिबल है ओनली 60% ग्लोबल सप्लाई करती है पाम ऑयल का। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है, ये आप लोगों को ध्यान में रखनी है। इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया बिगेस्ट इंपोर्टर है पाम ऑयल का। प्राइस जो है पाम ऑयल का वो काफ़ी ज़्यादा हाई हुआ इस ईयर क्योंकि डिमांड इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि डिमांड एंड सप्लाई के कॉन्सेप्ट में ही इकोनॉमी जो है वो डिपेंड है। तो काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज हुई सप्लाई के, ऑल्टरनेटिव इसका ढूंढना पड़ा वेजिटेबल ऑयल्स का। तो यहाँ पे प्रोडक्शन थी सोयाबीन ऑयल की, वो सेकंड मोस्ट प्रोड्यूस ऑयल है, यानी कि ऑल्टरनेटिव तो ढूंढना ही पड़ेगा ना। अगर यहाँ पे इंडोनेशिया के द्वारा तो एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे मनाही कर दी गई है, तो अगर हमारी कंट्री में शॉर्टेज हो गई तो यहाँ पे उसका अल्टरनेटिव यहाँ पे ढूंढा गया है कौन सा, वो सोयाबीन ऑयल। तो सेकंड ये मोस्ट प्रोड्यूस ऑयल है soybean after the palm oil. Expected expected किया जा रहा है कि हिट करेगा ये प्राइस सोयाबीन ऑयल का इस ईयर, क्योंकि poor soybean season in major producer of Argentina. ठीक है, अर्जेंटीना मेजर प्रोड्यूसर है सोयाबीन ऑयल का। प्रोडक्शन ऑफ कैनोला ऑयल की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ कनाडा में last year due to drought, सूखे की वजह से। एंड सप्लाईज जो सप्लाईज जो था, था सनफ्लावर ऑयल का वो 80 टू 90 परसेंट बढ़ा, जो प्रोड्यूस करती है रशिया एंड यूक्रेन। क्लियर, तो बैडली हिट हुआ ये भी ऑनगोइंग जो कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है रशिया और यूक्रेन का। पैंडेमिक के दौरान भी बहुत ज़्यादा जो लेबर शॉर्टेज देखने को मिली, उसकी वजह से भी इसकी जो डिमांड थी, ठीक है, यानी कि इसका जो प्रोड्यूस था, प्रोडक्शन थी, वो कम हुई। यहाँ पे अब बात करते हैं कि इंडिया के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। India also biggest importer of palm oil and makeup of 40% of vegetable oil consumption. India जो है ये मीट करती है half of the annual need 8.3 million ton जो है palm oil from the Indonesia. And इसके अलावा इसका जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा राइज हुआ, जिसके कारण यहाँ पे हम लोगों को सेकंड ऑल्टरनेटिव भी ढूंढना पड़ा, वो था soybean oil. Important that last year जो सेंटर के द्वारा अनवील किया गया था national mission of edible oil and oil palm boost India domestic palm oil production. ठीक है, हम हम लोगों की इंडोनेशिया के ऊपर अगर डिपेंडेंसी ख़त्म करनी है तो हमारी कंट्री में ही हम लोगों को क्या करना है, डोमेस्टिक पाम ऑयल जो है वो प्रोडक्शन उसकी करनी है, ताकि हम लोग सेल्फ रिलायंट बन सके। तो ऐसा जो है लास्ट ईयर अभी इनिशिएटिव लिया गया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर हेल्थ बेनिफिट की हम लोग बात करें तो हेल्थ बेनिफिट क्या है पाम ऑयल को लेके, तो ये इम्प्रूव करता है आई साइट, उसके अलावा यहाँ पे रिड्यूस करता है जो रिस्क रहता है कैंसर का, हेल्प करता है इम्प्रूव करने में हेयर ग्रोथ, रिचली ये loaded with antioxidant and contain करता है ज़ीरो ट्रांस फैट। उसके अलावा ये प्रिवेंट करता है जो हार्ट की बीमारी होती है उस uh, इसके अलावा प्रोवाइड करता है ये नेचुरल सॉफ्ट स्किन प्रोवाइड करता है, यानी कि स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है ये। और इसमें विटामिन के बहुत ज़्यादा पाया जाता है, तो इंपॉर्टेंट है पाम ऑयल में कौन सा विटामिन पाया जाता है, विटामिन के पाया जाता है। और ये कंटेन करता है अनसेचुरेटेड फैट, हेल्प करता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में भी। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके अलावा ग्लोबल पाम ऑयल प्रोडक्शन 2015 के हिसाब से देखें तो सबसे ज़्यादा जो है इंडोनेशिया प्रोड्यूस करता है, उसके बाद Malaysia, Thailand, Cambodia, Nigeria, Ecuador, Guatemala, Papua New Guinea and others. ठीक है, तो टॉप के थ्री तो आपको याद रखने रखने हैं, Indonesia, Malaysia and Thailand. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे फॉरेन सेक्रेटरी की बात की जा रही है। इंडिया के न्यू फॉरेन सेक्रेटरी यहाँ पे अभी उनके द्वारा चार्ज संभाला गया है विजय मोहन कवात्रा के द्वारा। तो इनके द्वारा रिप्लेस किसको किया गया है, तो इनके द्वारा रिप्लेस जो किया गया है हर्षवर्धन जो श्रृंगला थे उनको यहाँ पे रिप्लेस किया गया है, जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रहते थे। क्लियर। तो यहाँ पे 1988 के बैच के इंडियन फॉरेन सर्विसेज ऑफिसर जो मिस्टर कवात्रा उनको सक्सीड किया गया। हर्षवर्धन श्रृंगला जो थे, जो हाल ही में अभी रिटायर हुए हैं, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो ये नाम याद रखना है कि इंडिया के न्यू फॉरेन सेक्रेटरी अभी कौन बने हैं, वो है विजय विजय मोहन कवात्रा। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है सितियो बुर्ले मार्क्स। यहाँ पे ब्राज़ील का लैंडस्केप गार्डन है जिसका नाम है सितियो बुर्ले मार्क्स। अभी इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया है। ये गार्डन जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे more than 3500 plant species पाई जाती हैं जो नेटिव है रियो एंड कंसीडर किया गया है इसको laboratory botanical and landscape experimentation site जो है ये आफ्टर ब्रूले मार्क्स का जो नाम था, जो ब्राज़ीलियन लैंडस्केप आर्किटेक्ट थे, उनके नाम पे इसका नाम रखा गया है। ये डिज़ाइन किया गया उनके द्वारा, स्पार्को एंड गार्डन बनाया गया। एम क्या था, वर्ल्ड फेमस होने का। क्लियर। तो यहाँ पे जो या, यानी कि इसको वर्ल्ड फेमस गार्डन बनाना है। तो सिटियो जो बोले मार्क्स साइट है ये 1985 तक जो थी यहाँ पे देखने को मिली, ठीक है। Was his home until 1985। Clear. अगर ब्राज़ील की बात करें, ब्राज़ील कहाँ पे सिचुएटेड है अपनी कंट्री के संदर्भ में देखें, ये हमारी कंट्री है, यहाँ पे ब्राज़ील है, ठीक है। कौन कौन सी कंट्री के बॉर्डर इसको टच करते हैं ये आप लोग बताइएगा। क्लियर। तो ये आप लोगों का होमवर्क रहेगा। क्लियर है। तो प्रेसिडेंट जो है ब्राज़ील के वो जैल बोल्सोनारो है, कैपिटल ब्रासीलिया है, करेंसी ब्राज़ीलियन रील है। अपनी कंट्री की हम लोग बात करें, हमारी कंट्री में टोटल 40 यूनेस्को हेरिटेज साइट्स पाई जाती हैं। तो ये सारी 40 यूनेस्को हेरिटेज साइट्स हैं। उसके अलावा हम लोग बात करें यूनेस्को के बारे में, यूनेस्को की फुल फॉर्म याद रखनी है, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. Formation 1945 में हुआ इसका, हेडक्वार्टर इसके पेरिस फ्रांस में देखने को मिलते हैं। किन किन सेक्टर में फोकस करके चलती है UNESCO, education, science, culture and peace के सेक्टर में। Is India member? Yes, India इसका मेंबर है। हम लोग यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ देख लेते हैं। यहाँ पे ये स्लाइड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को ध्यान में रखनी है। नोट्स प्लीज़ आप लोग बनाते जाइए। तो हमारी कंट्री में 40 यूनेस्को साइट्स हैं। अभी हाल ही में ही दो जो हैं, पहले 38 थी, तो हाल ही में ही टू न्यू यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स यहाँ पे लिस्ट में रखा गया इसको, जैसे धोलावीरा और रामप्पा। धोलावीरा साइट कहाँ की है? तो धोलावीरा जो है ये गुजरात में और रामप्पा जो है ये तेलंगाना में जो टेम्पल है वो उसको यूनेस्को हेरिटेज साइट में लिस्ट में दर्ज किया गया। तो धोलावीरा रामप्पा टेम्पल जो है लेटेस्ट एडिशन रहा इस लिस्ट का कल्चरल कैटेगरी में, ठीक है, धोलावीरा कल्चरल कैटेगरी में और रामप्पा टेम्पल तेलंगाना एंड धोलावीरा गुजरात जो है इंक्लूड किया गया इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में 2021 में। डिसीजन जो था ये किसके द्वारा लिया गया? यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी जो थी इसका फोर्टी फोर्थ सेशन हुआ चाइना में, तो उनके द्वारा ये डिसीजन लिया गया। 2021 में total number of world heritage sites increase हुई, पहले 38 थी फिर हमारी 40 हुई, ठीक है।
तो ये आप लोगों ने याद रखना है। अब इंडिया में करंटली 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। अकॉर्डिंग टू द ऑर्गेनाइजेशन देखिए उनके उनका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया था, तो उसके अलावा 32 हमारी कंट्री में कल्चरल साइट्स हैं, सेवन नेचुरल साइट है और वन मिक्स साइट है, ठीक है। मिक्स साइट का मतलब यहाँ पे बोथ कल्चरल नेचुरल करेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलते हैं। इंडिया जो है आज के टाइम में world six largest number of sites हैं हमारी कंट्री में, यानी कि सिक्स नंबर पर आता है। और हमारी कंट्री में सबसे ज़्यादा कौन सी स्टेट में मोस्ट साइट्स है वो है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में फाइव यूनेस्को हेरिटेज साइट्स हैं और इंडिया जो है करंटली फोर्टी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का पार्ट है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का सेशन। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपकी पुरानी पीडीएफ्स भी रहती है, वो भी टेलीग्राम पे आपको मिल जाएंगी। तो इस पीडीएफ, इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद नहीं भी आई होगी तो प्लीज़ डिसलाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मेरे को फीडबैक मिल सके। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। Thank you for watching my video. जय हिंद।